Hello guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वात दोष के बारे में। हम कंप्लीट स्टडी करेंगे इस वीडियो में वात दोष की। जैसे कि तुम्हें पता है, मैंने फ्री online classes यूट्यूब पर ये स्टार्ट की हैं और ये कुछ टॉपिक्स हैं जो मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिए हैं। यहाँ पर फर्स्ट पेपर का पार्ट ए का मैंने स्क्रीनशॉट डाला है, तुम देख सकते हो। यहाँ पर लिखा है conceptual study of fundamental principle of Ayurveda kriya sharir। तो इसकी जो नॉर्मल फंडामेंटल प्रिंसिपल है, जैसे कि पंच महाभूता मैंने तुम्हें बता दिया है। त्रिदोषा क्या होता है, लास्ट लेक्चर त्रिदोषा के ऊपर ही था। त्रिगुण जो सत्व रज तम है, ये भी हमारा क्लियर हो चुका है। लोक पुरुष साम्य, ये भी मैंने तुम्हें क्लियर करवा दिया है। सामान्य विशेष, सामान्य विशेष टॉपिक हमारा अभी क्लियर नहीं हुआ है। और एक ये डिस्क्रिप्शन ऑफ बेसिक्स ऑफ स्रोतस, ये भी टॉपिक अभी हमारा नहीं हुआ है। जब इसकी नीड होगी तो हम ये भी तुम्हें पढ़ाएंगे, ठीक है। अब आगे मैंने तो इसके अंदर भी तुम्हें most of the topic cover कर दिए हैं। Definition and synonyms of the term शरीर, शरीर की व्याख्या क्या होती है मैंने तुम्हें ये भी बताया, डेफिनेशन क्या होती है और इसके पर्याय, सिनोनिम्स का मतलब होता है इसके पर्याय क्या होते हैं, मैंने तुम्हें वो भी अच्छे से एक्सप्लेन करे हैं। शरीर का दोष के साथ मन, जो शरीर दोष होते हैं, मन दोष होते हैं, ये भी मैंने तुम्हें बता दिया है। म्यूचुअल रिलेशनशिप ऑफ त्रिगुणा, त्रिदोष एंड पंच महाभूत, ये भी तुम्हें अलग से बताया है मैंने। डिफरेंस बिटवीन शरीर एंड शारीर, ये टॉपिक हमारा रह गया है एक। और description of the component of Purush and classification of Purush, role of shad Purush in kriya sharir and चिकित्सा, एक ये टॉपिक रह गया है हमारा। मतलब ऑलमोस्ट तो हमने कवर कर लिया है सिलेबस, लेकिन कुछ कुछ टॉपिक इसमें रह रहे हैं। जो टॉपिक रहते हैं वो मैं तुम्हें बाद में करा दूंगा। इसके बाद मैंने तुम्हें इसके अंदर ये टॉपिक भी क्लियर करवा दिया है दोष के बारे में। लास्ट लेक्चर त्रिदोष के ऊपर ही था। इसका रिलेशनशिप ऋतु से क्या होता है, रस से क्या होता है, गुण से क्या होता है, ये सारी चीजें मैंने करवा दी हैं। Day night age season and food intake, ये सब भी मैंने तुम्हें करा दिया है। फॉर्मेशन ऑफ प्रकृति of an individual and maintenance of health, ये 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 कराऊंगा मैं तुम्हें जब प्रकृति चैप्टर पढ़ाऊंगा, ये है ना प्रकृति चैप्टर, ये इसके अंदर कवर हो जाएगा, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं टॉपिक नंबर फोर की, जो है हमारा वात दोष, ठीक है। वात दोष के अंदर हम इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, वात की निरुक्ति पढ़ेंगे, वात के पर्याय पढ़ेंगे, वात के गुण, इसकी जनरल लोकेशंस, वात के जनरल फंक्शंस, वात के कितने प्रकार होते हैं वो देखेंगे, और हर प्रकार की स्पेसिफिक कोई लोकेशन होगी और हर प्रकार का एक स्पेसिफिक कोई फंक्शन होगा, वो हम पढ़ने वाले हैं आज की इस वीडियो में, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले जो वात होता है, वात क्या है, एक त्रिदोष का टाइप है वात। तो यहाँ पर मैंने लिखा है त्रिदोष में से एक वात दोष होता है। तीन दोष होते हैं वात पित्त कफ, जो उसमें से एक होता है उसे बोलते हैं वात। इसकी निरुक्ति, निरुक्ति क्या होती है इसकी, वा गति गंधनियो। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। जनरली वायु में तुमसे पूछा जाएगा कि वा गति गंधनियों का मतलब क्या होता है, तो तुम्हें बताना है जो निरंतर गतिमान रहता है उसको हम वात बोलते हैं। तो वात शब्द कहाँ से बना, वात शब्द बना वा गति गंधनियों से, मतलब जो निरंतर गतिमान रहता है। ध्यान रखना जो वात होता है इसका जो मेन फंक्शन होता है ये होता है मूवमेंट का। अभी आने वाले टॉपिक्स में मैं तो पढ़ाऊंगा, ये मेनली मूवमेंट का काम करता है। लेकिन जो कफ होते हैं और पित्त होते हैं इनके अंदर मूवमेंट नहीं होता है। इनको मूव कौन करवाता है एक जगह से दूसरी जगह, वो वात ही कराता है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे लिखा है मैंने वात के पर्याय। वात के पर्याय मतलब वात के क्या क्या सिनोनिम्स हो सकते हैं। तो जो वात वर्ड है कहीं कहीं तुम्हें इसकी जगह वायु लिखा मिलेगा, तो तुम्हें अपने अकॉर्डिंग ही समझना है कि यहाँ पर वायु महाभूत की बात चल रही है या वायु दोष की बात चल रही है, क्योंकि हम वात को वायु बोल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है इसके अंदर गंधवाह, अगला स्पर्शन आदि। जनरली तुम्हें ये दो वर्ड देखने के लिए नहीं मिलेंगे, लेकिन वात की जगह पर तुम्हें वायु वर्ड देखने के लिए जरूर मिलेगा। ओके, नेक्स्ट आगे चलते हैं इसके अंदर हम वात का स्वरूप। वात का स्वरूप का मतलब क्या होता है? स्वरूप का मतलब होता है कि इस दोष के अंदर कौन से महाभूत की प्रधानता है। जब मैंने तुम्हें इनका महाभूत से संबंध पढ़ाया था तो मैंने तुमसे बोला था कि जो वायु महाभूत है हमारी, सॉरी जो वात दोष है हमारा, वात दोष के अंदर कौन कौन सा महाभूत प्रधान है, वायु और आकाश। अगर तुम्हें वो चीज याद हुई होगी तो तुम्हें यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी समझने में। ठीक है, वायु और आकाश महाभूत के अंदर प्रधानता होती है। ये सीक्वेंस वाइज मैंने इस तरीके से लिखा है। अगर वात के ऊपर कोई क्वेश्चन आ जाता है तो तुम्हें इसके अकॉर्डिंग ही आंसर लिखना है। लेकिन जैसे यहाँ पर मैंने निरुक्ति लिखी है तो तुम्हें ये श्लोक के बाद इसको एक्सप्लेन भी करना है दो तीन लाइन में, लेकिन मैंने यहाँ पर वो दो तीन लाइन नहीं लिखी, वो तुम अपनी बुक से देख सकते हो। ठीक है, मैं बस तुम्हें यहाँ पर कंसेप्ट क्लियर करवा रहा हूँ, बाकी तो तुम एलेबोरेट कर सकते हो अपने हिसाब से। आगे आते हैं इसके अंदर हम वात के गुण पर। वात का गुण क्या है? ये श्लोक है वात के गुण का, अष्टांग हृदय सूत्र स्थान इलेवन चैप्टर का इलेवंथ श्लोक है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट श्लोक है ये। ठीक है, इस श्लोक को याद कर लेना और मुझे लगता है तुम्हें याद भी होगा। ये श्लोक क्या कहता है? तत्र रूक्षो लघु शीतः खरः सूक्ष्म चलो अनिलः। इसका मतलब क्या है? जो रूक्ष वर्ड है, रूक्ष का मतलब होता है ड्राइनेस। जो वातज प्रकृति का लक्षण होगा तो उसकी स्किन कैसी होगी? ड्राई होगी, उसका गला बार बार सूखता होगा। इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं। लघु का मतलब होता है लाइट, वो कैसा होगा? हल्का फुल्का होगा। इसके गुण क्या है? अगला शीत।
वात का गुण क्या है? शीत। अगला खरा, खरा का मतलब होता है रफ, सूक्ष्म का मतलब होता है माइन्यूट, और चल का मतलब होता है मूवमेंट। तो ये सब क्या है? वात के गुण हैं। ये तुम्हें गुण याद करने हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। अब आगे चलते हैं हम इसके अंदर। ये श्लोक देखो, ये श्लोक तुम्हें थोड़ा इंटरेस्टिंग सा लगेगा। पित्तम पंगु कफः पंगु पंग के मल धातवः वायुना यत्र नियंत्रे नियंते तत्र गच्छति मेधवत। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है देखो, जो पित्त है हमारा ये पंगु है। पंगु का मतलब इसके पैर नहीं है। जो हमारा कफ है ये भी पंगु है, मतलब इसके पास भी पैर नहीं है, पैर नहीं है तो चल नहीं सकता ये। पंग के मल धातुवा, जो हमारे मल होती हैं और सात धातु होती हैं, तीन मल होती हैं, सात धातु होती हैं, और ये पित्त हो गया हमारा और एक हो गया कफ। ये क्या होते हैं? इनके पास पैर नहीं होते, ये पंगु होते हैं। पंगु मतलब ये चल नहीं सकते। आगे क्या बात लिखी, लाइन लिखी है, वायुना यत्र नियंते तत्र गच्छति मेधवत। इनको जो घुमाता है, इधर से उधर लेकर जाता है, वो वायु है। वायु का मतलब क्या है यहाँ पर? वात दोष है। तो यहाँ पर लिखा है मैंने, पित्त कफ मल तथा धातु ये सब स्वयं पंगु हैं, मतलब इनके पास पैर नहीं है, अर्थात स्वयं गति करने में असमर्थ है, मतलब ये खुद अपने हिसाब से गति नहीं कर सकते। वायु मतलब वात इन्हें गति प्रदान करता है। जैसे मान लो कफ है हमारी बॉडी के अंदर, कफ को मूव करना है एक जगह से दूसरी जगह, तो उसको वात ही मूव कराएगा। ठीक है, बात समझ आई? इसलिए अगर तुम देखोगे जो वातज व्याधि होती है हमारी बॉडी के अंदर सबसे ज्यादा होती है, 80 टाइप्स की वातज व्याधि होती है हमारी बॉडी के अंदर, 80 टाइप की। इसे याद करने का एक सिंपल तरीका है, 80 टाइप की वातज व्याधि होती है, अगर हम इसका आधा कर देंगे तो क्या बचेगा? 40। तो 40 टाइप की कौन सी व्याधि हो जाएंगी? पित्तज व्याधि। व्याधि का मतलब होता है डिजीज। अगर हम 40 का आधा करेंगे तो कितना बचेगा? 20। तो 20 टाइप की होती है कफज व्याधि। तो 80 टाइप की हो गई हमारे पास वातज व्याधि, पित्तज व्याधि 40 टाइप की और कफज व्याधि 20 टाइप्स की होती हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पर पढ़ लिया, इंट्रोडक्शन था ये इसका। ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट भी है। अगर सर तुमसे कोई क्वेश्चन पूछते हैं कि ये बताओ पित्त आप बॉडी के अंदर मूव कैसे करता है, तो हम बताएंगे सर को कि देखो सर, जो वात होता है वो पित्त को मूव कराता है, पित्त स्वयं मूव नहीं कर सकता एक जगह से दूसरी जगह। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे आता है प्राकृत वात के स्थान। हमने अभी डिस्क्रिप्शन में देखा था कि जो वात के हमें स्पेसिफिक लोकेशन जाननी है, सॉरी जनरल लोकेशन जाननी है, तो उसके लिए ये श्लोक है। ये श्लोक भी तुम्हें लर्न करना है, इंपॉर्टेंट श्लोक है। आज के लेक्चर में बहुत ज्यादा श्लोक तुम्हें याद करने के लिए मिलेंगे। तो ये श्लोक क्या कहता है? श्लोक कहता है ये पक्वाशय कटी शक्ति श्रोता अस्ति स्पर्श इंद्रियम।
स्थानम वातस्य तत्रापि पक्वाधानम विशेषतः। इसका मतलब क्या है, जो वात का स्थान माना गया है वो एक तो पक्वाशय को माना गया है। पक्वाशय, पक्वाशय का मतलब होता है इंटेस्टाइन। ये देख रहे हो ना इंटेस्टाइन, ये दिस, दिस पोर्शन, इसको क्या माना है, वात का स्थान माना है इस रीजन को, ठीक है। और कटी, कटी का मतलब क्या होता है, इनग्वाइनल रीजन, ये होता है हमारा इनग्वाइनल रीजन, ये वाला, ठीक है ना। अगला लिखा है यहाँ पर शक्ति, शक्ति मतलब होता है थाई रीजन, जो ये रीजन है थाई वाला, ये थाई रीजन होता है, ये इनग्वाइनल रीजन हुआ और ये थाई रीजन हुआ, ठीक है। अगला श्रोता अस्थि, श्रोत का मतलब क्या होता है, श्रोत का मतलब होता है हमारे कान, यहाँ हमारे कान होंगे, इसको भी वात का स्थान माना है। अस्थि जो हमारी बोन्स हैं, बोन को क्या माना है, वात का स्थान माना है। अब तुम खुद सोचो, जो हमें मूव कौन कराती है, हमें बोन्स मूव कराती हैं, तो बोन्स के अंदर क्या होगा, वात होगा, ठीक है। अगला लिखा है यहाँ पर त्वचा, त्वचा का मतलब होता है स्किन, जो हमारी स्किन होती है, हमारी स्किन के अंदर भी वात का स्थान माना गया है, ठीक है। तो ये सब तुम्हें स्थान यहाँ पर लर्न कर लेने हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका जो श्लोक है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तुम्हें इस श्लोक को भी एज इट इज लर्न करना है। ओके, अब हम आगे चलते हैं। आगे है यहाँ पर प्राकृत वात के कर्म। प्राकृत वात के कर्म, प्राकृत का मतलब यहाँ पर क्या है, हर जगह प्राकृत वर्ड आ रहा है। प्राकृत का मतलब होता है जब वात अपनी इक्विलिब्रियम स्टेट में हो, मतलब साम्य अवस्था में हो, डिस्टर्ब ना हुआ हो, ना ज्यादा हुआ हो ना कम हुआ हो, मतलब ना वात की वृद्धि हुई हो ना वात का क्षय हुआ हो, बिल्कुल इक्विलिब्रियम स्टेट में। तो अ-, अगर इक्विलिब्रियम स्टेट में होगा तो कौन कौन से कार्य करेगा वात, तो उसके लिए ये श्लोक है, ये श्लोक भी तुम्हें लर्न करना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट श्लोक है ये वाला भी। ये श्लोक क्या कहता है, उत्साह उच्छ्वास निश्वास चेष्टा वेग प्रवर्तन है साम्य गत्या चा धातुनाम अक्षानाम पाटवेन चे। इस श्लोक का मतलब क्या है, जो वात होता है, वात का कर्म मतलब वात का कार्य क्या है, उत्साह, मतलब हमारे अंदर एक्साइटमेंट को पैदा करता है वात। अगला उच्छ्वास मतलब इंस्पिरेशन करने में हेल्प करता है। निश्वास मतलब एक्सपिरेशन में हेल्प करता है। चेष्टा, चेष्टा का मतलब होता है एक्टिविटीज, जो हम एक्टिविटीज करते हैं रेगुलर, सुबह उठना, फिर हमें बाथिंग करना, ब्रश करना, ये सब कौन करवाता है, हम ये सब किसके कारण से कर पाते हैं, ये सब हम वात के कारण से कर पाते हैं, ठीक है। धातुओं की क्रिया में गति, जो हमारी धातु है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जो रस धातु और रक्त धातु है, इनके अंदर गति प्रदान करना, हमारा जो रक्त मूव कर रहा है वो वात के कारण मूव कर रहा है, और जो हमारा लिम्फ है जिसको हम रस बोलते हैं, रस का मतलब क्या होता है, प्लाज्मा और लिम्फ, जो हमारा लिम्फ मूव करता है वो भी किसके कारण मूव करता है, वात के कारण मूव करता है। मल आदि के सम्यक प्रकार से शरीर मोक्षण, इसका मतलब क्या है, जो हमारे मल है, मल को बाहर निकालना, कौन बाहर निकालती है, अपान वायु, अभी पढ़ाऊंगा आज ही, ठीक है। तो ये सब कार्य किसके हैं, ये सारे कार्य हैं प्राकृत वात के। अगर वात हमारा इक्विलिब्रियम स्टेट में है तो हमारी बॉडी के अंदर कोई भी डिजीज नहीं बनाएगा और ये सारे कार्य करेगा। मैंने तुम्हें बताया था जब इंट्रोडक्शन दिया था मैंने त्रिदोष का कि अगर त्रिदोष अपनी इक्विलिब्रियम कंडीशन में होते हैं तो हमारी बॉडी को धारण करते हैं और कोई भी व्याधि को उत्पन्न नहीं करते हैं। ठीक है, अब आगे देखो, आगे आते हैं वात के भेद, मतलब वात के कितने प्रकार हैं। तो उसके लिए श्लोक दे रखा है, ज्यादा लर्न नहीं करना है, श्लोक को इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन तुम्हें इसके टाइप्स याद करने हैं। कौन कौन से टाइप होते हैं इसके, इसी सीक्वेंस में याद करना है तुम्हें, प्राण, उदान, समान, व्यान, अपान। ठीक है, ये क्या है, प्राण, उदान, समान, व्यान, अपान। अब हमें क्या करना है, इन सब की एक स्पेसिफिक लोकेशन होगी, हमें इसकी स्पेसिफिक लोकेशन को देखना है और इन सब का एक स्पेसिफिक फंक्शन होगा, हमें इसके स्पेसिफिक स्पेसिफिक फंक्शन को देखना है। इतना करने के बाद हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात करते हैं प्राण वायु की। वायु का मतलब यहाँ पर वायु महाभूत नहीं है, वायु का मतलब है यहाँ पर वात। ठीक है, त्रिदोष वाला वात। तो प्राण वायु के स्थान एवं कर्म, ये श्लोक है, याद कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं होता तो कोई बात नहीं, चलेगा, लेकिन इसके तुम्हें स्थान याद होने चाहिए। तो अष्टांग हृदय के अनुसार प्राण वायु शिर में रहती है। इसका क्या स्थान बताया है, शिर बताया है। शिर में रहता हुआ उर प्रदेश, उर, उर क्या होता है, चेस्ट रीजन, उर प्रदेश एवं कंठ में संचरण करता है। कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, जरा समझो इस चीज को, ये कहना क्या चाह रहा है यहाँ पर। जो हमारे पास प्राणवायु है, दिस वन, ये हमारे पास प्राणवायु है, ये हमारे शिर में रहती है, यहाँ पर रहती है। और शिर में रहने के साथ साथ ये जो चेस्ट रीजन है, जो डायाफ्राम के ऊपर का रीजन होता है, ये वाला दिस वन, इस चेस्ट रीजन में संचरण करती है, मतलब सर्कुलेशन करती है। जो संचरण है इसका मतलब होता है सर्कुलेशन। और जो हमारा कंठ रीजन है, मतलब गले का रीजन है, यहाँ पर भी ये सर्कुलेट करती रहती है। मतलब स्थान क्या हुआ इसका, स्थान तो हुआ इसका शिर, लेकिन यहाँ पर भी ये सर्कुलेट कर रही होती है। ठीक है, उसके साथ ही बुद्धि, हृदय, इंद्रिय एवं चित्त को धारण करता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके कर्म की। कर्म जैसे कि इसका जो लाला स्राव होता है, मतलब जो हमारा सलाइवा निकलता है, उस सलाइवा को बाहर निकालने का काम करती है प्राणवायु। और आगे छींकना, हम छींक किसकी मदद से पाते हैं, प्राणवायु की मदद से। उद्गार, डकार, निश्वास, एक्सपिरेशन, अनुप्रवेश में सहायक क्या करती है, जो हम खाना खाते हैं उसको आमाशय तक लेकर जाने का काम प्राणवायु का होता है। अगर सपोज करो प्राणवायु के अंदर विकृति आ गई, विकृति का मतलब क्या है, इसकी इक्विलिब्रियम स्टेट है वहां से डिस्टर्ब हो गया, तो उससे कौन कौन से रोग हो सकते हैं, कौन कौन से डिजीज हो सकती है। एक होती है हिक्का, हिचकी आ सकती है और श्वास हो सकता है। ठीक है, अब हमने ये प्राणवायु कंप्लीट कर ली है। अब हम आगे चलते हैं उदान वायु पर। तो उदान वायु के स्थान एवं कर्म की हम बात करेंगे। तो ये श्लोक अगर तुम याद कर सकते हो वेल एंड गुड, नहीं तो कोई बात नहीं, चलेगा। तो उदान वायु क्या करती है, उदान वायु मुख का मुख स्थान उदान वायु का मुख्य स्थान उरस है। मतलब उरस का मतलब क्या है? वही चेस्ट रीजन, उर है। ये तुम्हें वर्ड याद ही करने पड़ेंगे, इसका तुम्हारा कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। ये नासा, नाभि एवं गले में संचरण करता है। मतलब ये कहाँ पर प्रेजेंट है? उर में प्रेजेंट है और नाभि में, गले में संचरण करती है। ठीक है, अगला इसका कर्म क्या क्या है? बोलने की प्रवृत्ति, प्रयत्न, ऊर्जा, बल आदि कर्म उदान वायु के द्वारा होता है। मतलब हम गाना गाते हैं, हम बोलते हैं, तो ये सब कार्य किसकी वजह से कर पाते हैं? हम उदान वायु के द्वारा कर पाते हैं। अगर आप उदान वायु में कुछ विकृत उत्पन्न होती है तो हमारे दांतों के रोग उत्पन्न होते हैं, हमारे कान में प्रॉब्लम होने लगती है और हमारे सर में प्रॉब्लम होने लगती है। तो ये सारे डिजीज उत्पन्न होती हैं जब उदान वायु में कोई प्रॉब्लम आती है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे आता है इसके अंदर समान वायु। समान वायु, समान वायु का जो श्लोक है ये वाला, ये इंपॉर्टेंट है, ये तुम्हें याद करना ही पड़ेगा। ठीक है, ये तुम्हें याद करना पड़ेगा, इसका इंपॉर्टेंट श्लोक है ये। अब इसका स्थान कहाँ बताया है? इसका स्थान बताया है जाठर अग्नि। जाठर अग्नि के समीप रहकर कोष्ठ में विचरण करती है, मतलब सर्कुलेट करती है। तो जाठर अग्नि का स्थान कहाँ बताया है? अमाशय और पक्वाशय। अमाशय मतलब हमारा स्टमक और पक्वाशय मतलब हमारा इंटेस्टाइन। तो अमाशय और पक्वाशय क्या बताया गया है यहाँ पर? जठर अग्नि का स्थान। तो यहाँ पर प्रेजेंट होती है हमारी समान वायु। ठीक है, और समान वायु के कर्म देखो क्या क्या होते हैं। समान वायु के कर्म में बहुत इंपॉर्टेंट है चारों कर्म, ये बहुत बार पूछे जाते हैं। अलग से पांच नंबर का क्वेश्चन आता है समान वायु के ऊपर। तो इसके जो कर्म है, इसका पहला कर्म है अन्न का ग्रहण करना। जो हम खाना खाते हैं तो खाने को नीचे तक ले जाना किसका कार्य है? समान वायु का कार्य है। ठीक है, अन्न का ग्रहण करना। ठीक है, समान अव-, सामान्य अवस्था में बिना पचाए गए खाने को आगे नहीं जाने देती। मतलब अगर खाना स्टमक में आ गया, अगर ठीक से पचा नहीं तो उसको आगे नहीं जाने देती समान वायु। अगला आता है इसमें पचती। पचती का मतलब होता है खाने को इजीली पचाती है। ग्रहण किए गए आहार का यह पाक भी करती है, मतलब खाने को पचाती भी है। फिर आगे क्या लिखा है? विवेचन। विवेचन का मतलब होता है हम जब खाना खाते हैं दो पार्ट बनते हैं, एक तो बनता है सार पार्ट। सार पार्ट का मतलब होता है वो पार्ट जहां से हमें न्यूट्रिशन मिलेंगे, ठीक है। और एक होता है इसके अंदर किट भाग। किट भाग वो पार्ट होता है जहां जिसे हम बोलते हैं एक्सक्रीटरी वेस्ट। तो ये क्या करती है समान वायु, ये हमारा न्यूट्रिशन वैल्यू वाला जो पोर्शन है उसको अलग करेगी और जो हमारा एक्सक्रीटरी वेस्ट वाला पोर्शन है उसको अलग करेगी, ठीक है। अगला आता है इसके अंदर मूर्छति। मूर्छति का मतलब होता है शोषित रस को शरीर में तथा मल को आगे पक्वाशय में छोड़ देती है। मतलब जो हमारा जो एक्सक्रीटरी वेस्ट बना है उसको अब आगे पास डाउन कर देती है, ठीक है। अगर समान वायु के अंदर कुछ विकृति आ जाती है तो उससे होने वाले रोग देखो, गुल्म। गुल्म का मतलब होता है ट्यूमर और अतिसार, अतिसार का मतलब होता है डायरिया। तो ऐसे कुछ रोग उत्पन्न हो सकते हैं। अब आगे आता है इसके अंदर व्यान वायु।
व्यान वायु के स्थान और कर्म देखो, इसका श्लोक इंपॉर्टेंट नहीं है, पढ़ना चाहो पढ़ लेना। तो इसका जो स्थान बताया गया है वो हृदय बताया गया है और ये हृदय में रहने के बाद पूरे शरीर में सर्कुलेट कर रही होती है, पूरे शरीर में सर्कुलेट कर रही होती है, ठीक है। तुम्हें इस चीज का ध्यान रखना है। आगे इसके कर्म देखो, इसके कर्म है जैसे कि अपक्षेपण। अपक्षेपण का मतलब होता है अंगों का नीचे गिरना। जो हमारे जो अंग नीचे गिरते हैं, जैसे हमारी पलक नीचे गिरती है, ये किसके द्वारा गिरती है? व्यान वायु के, ठीक है। हम अपने हाथ ऊपर ले गए, किसके द्वारा? व्यान वायु के द्वारा। नीचे लेकर आए व्यान वायु के द्वारा। उत्क्षेपण का मतलब क्या होता है? अंगों का ऊपर जाना, ठीक है। अगला लिखा है यहाँ पर निमेष। निमेष का मतलब होता है पलक का नीचे गिरना। उन्मेष का मतलब होता है पलक का ऊपर उठना, ठीक है। ये सारी चीजें किसके द्वारा होती हैं? व्यान वायु के द्वारा होती हैं। अब अगर इसके अंदर कुछ विकृति आ जाती है तो इससे क्या क्या रोग उत्पन्न हो सकते हैं? जैसे सर्व शरीरगत रोग। क्यों? क्योंकि जो व्यान वायु होती है संपूर्ण शरीर में संचरण करती है, इसलिए अगर इसके अंदर कोई विकृति आएगी तो सर्व शरीरगत रोग उत्पन्न होंगे। अब इसके बाद आती है हमारी अपान वायु। अपान वायु का स्थान देखो, अपान वायु कटी के नीचे होती है, जो हमारा इंग्वाइनल रीजन है उसके नीचे होती है हमारी अपान वायु। और तुम खुद सोचो अगर उसके नीचे होगी तो कौन सा कार्य करेगी ये? हमारे मूत्र को बाहर निकालना, हमारी पुरुष को बाहर निकालना, तो उसके कार्य करेगी। एवं स्रोत, बस्ती, मूत्र मार्ग और शुक्र में संचरण करती है। अगर मूत्र मार्ग और शुक्र यहाँ पर क्या करती है? सर्कुलेट करती है। उसका कर्म क्या होगा? जैसे कि शुक्र को बाहर निकालना, आर्तव को बाहर निकालना, पुरुष को बाहर निकालना, मूत्र को बाहर निकालना। आर्तव का मतलब क्या होता है? जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल होती है फीमेल्स के अंदर, उसको बाहर निकालना। आर्तव का मतलब होता है ओवम। एवं गर्भ के निष्क्रमण के लिए भी, मतलब जो गर्भ बाहर निकलता है, डिलीवरी होती है, वो भी किसके द्वारा होती है? वो भी अपान वायु के द्वारा होती है, ठीक है। तो ये सब हमने पढ़ा यहाँ पर पांचों प्रकार वात के और उसके स्थान और उसके कर्म। तुम्हें इतना याद करना है, बाकी और तुम इलोबरेट कर सकते हो अपनी बुक से, ये सिर्फ तुम्हारे कंसेप्ट क्लियर करने के लिए था, ठीक है। एक लास्ट छोटा सा टॉपिक बचा है इसके अंदर, हम वो भी पूरा कर लेते हैं। यहाँ पर लिखा है प्राण में स्रोतस। स्रोतस का मतलब होता है चैनल्स, ये इंपॉर्टेंट है, कभी कभी पांच नंबर में पूछ लेते हैं भैया प्राण में स्रोतस को एक्सप्लेन करो, तो इसमें कुछ पॉइंट तुम्हें याद करना है। जैसे प्राण व स्रोतस का मूल क्या होगा, तो प्राण व स्रोतस का मूल माना है हृदय को और महास्रोतस को, ठीक है ना। अगला प्राण व स्रोतसों दूसरे के विशेष हेतु, जहां पर भी तुम्हें हेतु वर्ड मिले तो हेतु का मतलब होता है कारण, ठीक है, ध्यान रखना, हेतु का मतलब होता है कारण। तो जो अगर हमारा प्राण में स्रोतस है इसके अंदर दूसरी होती है तो उसके कौन कौन से कारण हो सकते हैं। तो पहला है धातु के श्रेय से, जो हमारे पास रस रक्त मांस में दस्ते मुझे शुक्र धातु है, अगर ये कम हो जाती है तो हमारा जो प्राण में स्रोतस है ये दूषित हो जाता है। दूसरा, मल मूत्र के वेग को रोकने से, कभी कभी ऐसी कंडीशंस आती है कि हम मतलब यूरिन पास आउट नहीं कर पाते, किसी मीटिंग वगैरह में होते हैं, तो अगर हम उसको ज्यादा रोकते हैं तो हमारा प्राण स्रोत दूषित हो जाएगा। रूक्ष वस्तु के सेवन से, ज्यादा रूक्ष वस्तु मतलब ड्राई चीज खाने से। अगला, भूख लगने पर व्यायाम करने से, मतलब हमें भूख तो लग रही है लेकिन फिर भी हम जिम जा रहे हैं, जिम तोड़ रहे हैं, ताबड़तोड़, फिर भी हमारी जो प्राणमय स्रोतस है वो क्या हो जाएंगे, दूषित हो जाएंगे, ठीक है। अब आगे लिखा है प्राणमय स्रोतसों के वृद्ध होने के लक्षण। अगर हमारे प्राणमय स्रोतस में बढ़ बढ़ जाते हैं तो उसके लक्षण क्या होगा, जैसे आक्रोश, हमें गुस्सा आएगा, चक्कर आएंगे, मूर्छा, झुकना, झुकेंगे हम बार बार नीचे, ऐसे कुछ लक्षण हमें देखने के लिए इसके अंदर मिलेंगे, ठीक है। बस ये यहाँ पर लास्ट टॉपिक था, हम आज की वीडियो को यहीं खत्म कर देते हैं। अगर आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को जरूर लाइक करना, अपनी प्रॉब्लम मुझसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करना। मेरे चैनल पर अभी विजिट किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.